फ्रेंड्स, ये है मेरा रक्षाबंधन का गिफ्ट, मेरे भैया ने ये मुझे दिया है। तो चलिए देखते हैं इसके अंदर क्या है unboxing करके। अरे फ्रेंड्स, ये तो Clay Set है। Oh my God, I am very happy. <laughs> Wow, इसके अंदर क्या क्या है खोल के थोड़ा देखते हैं। इसको थोड़ा खोलना मेरे लिए मुश्किल हो रहा है, फिर भी थोड़ा ट्राई करते हैं फ्रेंड्स। अरे फाइनली खुल गया फ्रेंड्स। इसके अंदर से ये सब कलर का क्ले निकला है फ्रेंड्स। ये तीन ठो स्टिक क्ले में डिफरेंट डिफरेंट डिजाइन बनाने के लिए है फ्रेंड्स। ये नाइफ जैसा है क्ले को कट करने के लिए। ये बल्ब जैसा है आई बनाने के लिए। ये स्पून जैसा है कर्व करने के लिए। और एक तो स्टिक जो क्ले में कर्व करने के लिए। इसके साथ सिर्फ जरी का पैकेट भी आया है फ्रेंड्स। हम बचा हुआ क्ले को इसके अंदर रख सकते हैं फ्रेंड्स, नहीं तो डाटी हो जाएगा ना। ये बहुत लाइट वेट का है और स्मूथ स्मूथ भी लग रहा है। चलिए इसको थोड़ा खोल के देखते हैं इसके अंदर कैसा है। आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो अभी लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, क्योंकि सब न्यू न्यू मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास जा पाए। इसके अंदर से कैसा चीज निकल रहा है फ्रेंड्स, देखिए। <laughs> अरे सच में ये तो सच में स्मूथ स्मूथ लग रहा है।
इसको थोड़ा रोटी का गोला बना के देखते हैं फ्रेंड्स, हो रहा है कि नहीं। अरे ये तो बॉल जैसा राउंड हो गया फ्रेंड्स, वेरी इंटरेस्टिंग। ये तो बाउंस भी हो रहा है। इसको जैसा शेप में बनाना चाहोगे उस शेप में बना पाएंगे। अरे इसको खींचने से तो इलास्टिक जैसा हो रहा है, देखिए। क्ले से गणेश भगवान का मूर्ति बनाई हूँ, आपको मैं दिखाती हूँ। तो ये है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, ये गणेश भगवान का मूर्ति, उनका चूहा और उनका चेयर बैठने के लिए, उनका हेयर, उनका सूंड, उनका हाथ, उनका कान, फिर उन ये सब फ्लावर बनाई हूँ, देखिए। और ये उनका लड्डू है। और ये उनका आँख है, और ये उनका चंदन है और सिंदूर, और ये उनका चार ठो हाथ है, एक दो तीन चार। और ये वो फूल है। वो कैसे लगा कमेंट करके बताना। Bye bye.